हेलो बच्चों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद एकदम मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। तो बच्चों, कल इसी चैनल पे मैंने और सर्वेश सर ने एक लाइव सेशन किया था जिसमें आपको यह बताया था कि अब आपको आगे का जो JEE mains का जो सेशन नंबर टू होने वाला है अप्रैल में, उसकी तैयारी कैसे करनी है, और साथ में अगर आप जेईई एडवांस को भी एम कर रहे हो तो उसका आपका क्या प्लान होना चाहिए। अगर बेटा वो वीडियो आपने नहीं देखा है, वो वीडियो बेटा आपके लिए बहुत यूजफुल है। उसका जो लिंक है बेटा नीचे देखिए पिन कमेंट में है, जाइए उस वीडियो को देख लीजिए, वो वीडियो बेटा आपका बहुत हेल्प करने वाला है। तो बच्चों कल ही के सेशन की अगर बात करें तो बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे थे, सर प्लीज एक बार marks vs percentile का आप एक रफ आइडिया दे दीजिए वीडियो बना के। तो उन्हीं बच्चों के रिक्वेस्ट पे बेटा मैं एक marks vs percentile बना रहा हूं। और बेटा यहां पे जो भी चीज मैं दिखाने वाला हूं वो बेटा शिफ्ट वाइज दिखाने वाला हूं, क्योंकि आप जानते हो जो डिफरेंट शिफ्ट थी उसमें मैथ्स का लेवल भी हल्का फुल्का ऊपर नीचे हुआ था, फिजिक्स और केमिस्ट्री में भी हल्का फुल्का ऊपर नीचे हुआ था। आप जानते हो केमिस्ट्री में किसी में बेटा फिजिकल केमिस्ट्री बहुत ज्यादा पूछी गई थी, किसी में इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत ज्यादा पूछी गई थी, किसी में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत ज्यादा पूछी गई थी। तो भैया डिफरेंट शिफ्ट्स के हिसाब से डिफरेंट मार्क्स पे आपका 99 या 99.5 percentile आएगा। तो बेटा उसका कंप्लीट एनालिसिस करने से पहले मैं ये चाहूंगा कि नीचे बेटा आप कमेंट सेक्शन में जरा एक बार अपना score बता दें, एक रफ आइडिया दे दें कि आपका कितना score बेटा बन रहा है, क्योंकि उसी score के बेसिस पे हम लोग अभी आगे की चीजें लेके आने वाले हैं, आगे की यूट्यूब सीरीज लेके आने वाले हैं, और आपका score हमें बहुत हेल्प करने वाला है कि हाँ आपको किस टाइप का कंटेंट की इस वक्त जरूरत है। तो बेटा जल्दी नीचे जाओ, जल्दी से बेटा जाके आप प्लीज आपका जो भी रफ आइडिया है score का उसको नीचे आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दो। साथ में भी ये सेशन को लाइक कर दो, इस वीडियो को सबके साथ शेयर कर दो, और भाई साहब जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो देखिए भैया ये जो भी एनालिसिस है, इस वाले एनालिसिस की अगर बात करें तो देखिए सबसे पहले बेटा जिसकी हमें बात करनी चाहिए वो करनी चाहिए कि क्या है डिफिकल्टी लेवल एनालिसिस। इतने पेपर देने के बाद, इतने वीडियो देखने के बाद आपको एक भैया आइडिया तो लग ही गया होगा डिफिकल्टी लेवल का। फिजिक्स की बात करो, इजी टू मॉडरेट थी, फॉर्मूला बेस्ड थी। अगर आपने फिजिक्स के सारे चैप्टर एक मॉडरेट लेवल तक भैया तैयार करी हो, करे हुए हैं, बहुत अच्छे से नहीं करे कोई बात नहीं, पर एक मीडियोकर लेवल तक तैयार करे हुए हैं, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि फिजिक्स का सवाल आपसे JEE mains में ना हुआ हो। केमिस्ट्री बेटा बहुत ही इजी थी, पर जो केमिस्ट्री का जो पेपर था किसी में आईओसी बहुत ज्यादा पूछी गई थी, किसी में ओसी बहुत ज्यादा पूछी गई थी, किसी में फिजिकल केमिस्ट्री बहुत ज्यादा पूछी गई थी। मैथ्स की बात करी जाए तो भैया मॉडरेटली टफ था, मॉडरेट से टफ था। जब मैं यहां पे बेटा मॉडरेट बोलता हूं उस टाइम भी बेटा वो टफ ही था। अगर आपने मैथ्स का चैप्टर कोई भी चैप्टर ऊपर ही ऊपर ही से पढ़ा है तो आपसे कोई भी सवाल पेपर में नहीं होना था। मैथ्स करने का एक ही तरीका है कि सारे चैप्टरों को अच्छे से ही तैयार करना होगा, तभी जाके बेटा JEE mains की आपसे क्वेश्चंस होंगे। तो आइए भैया बिना आपका टाइम वेस्ट करे डिस्कस करते हैं कि क्या शिफ्ट वाइज, क्या shift wise marks versus percentile analysis है।
तो भाई सबसे पहले जो हम लोग बेटा बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं 27 जनवरी की मॉर्निंग शिफ्ट की, जिसका डिफिकल्टी लेवल की बेटा अगर बात करूं तो उसका डिफिकल्टी लेवल देखो इजी टू मॉडरेट था। अब भैया इसमें अगर बात करी जाए कि कितने स्कोर पे 99.5 percentile बनना चाहिए, तो बेटा ये एक देखो रफ आइडिया है। आप लोग यहां पे आपने जिस भी शिफ्ट में पेपर दिया है आपको मैं यहां पे, अ, शिफ्ट वाइज एनालिसिस देने वाला हूं। आप जिस भी शिफ्ट में अपीयर किए थे आप अपना मार्क्स एक आपके पास आइडिया होगा कि आपका कितना स्कोर बन रहा है, और टेबल में बेटा आप चेक कर सकते हो कि कितना percentile आपका ओवरऑल फर्स्ट अटेम्प्ट में मतलब फर्स्ट सेशन में बेटा बन सकता है। तो देखिए भैया क्या है कि अगर 99.5 percentile आपका 200 मार्क्स के अप्रॉक्स बनेगा, मतलब एक मैंने यहां पे देखो 198 टू 203 ले लिया है, एक भैया आपको एक मैंने यहां पे रेंज दे दिया है कि इस रेंज में भैया 99.5 के आप आसपास पहुंच जाओगे। जो आपका ड्रीम percentile है 99 percentile बेटा 190 के आसपास आपको मिल जाएगा। और साथ में भाई अगर 90 percentile की भाई साहब बात करें तो वो 87 से 92, मतलब 90 नंबर के अप्रॉक्स आपको 90 percentile score हो जाएगा। मतलब 90 नंबर अगर आपके आ रहे होंगे तो आपका 90 percentile के करीब आ जाएगा। अब बेटा अगर ऐसे ही हम लोग बात करें शिफ्ट नंबर 2 27 जनवरी, तो इसका जो डिफिकल्टी लेवल था ये मॉडरेट टू टफ था। मैथ्स बेटा थोड़ी सी ज्यादा ही इसमें टफ थी, तो ये जो मॉडरेट से बेटा टफ वाला था, अगर इसकी हम लोग बेटा थोड़ी सी एनालिसिस दें तो देखो इसमें भी अब 187 से 192 के बीच में ही 99.2 आपका बेटा percentile बनना है। जैसे भैया जो इसका जो पहला वाला जो शिफ्ट था उसमें भैया 200 के अप्रॉक्स आपका 99.5 बन रहा था, यहां पे बेटा 190 के अप्रॉक्स आपका 99.5 percentile बन जाएगा। और यहां पे भैया 99 percentile की बात करी जाए तो भैया अप्रॉक्स 175 मार्क्स के आपको 99 percentile अपना ड्रीम स्कोर बेटा देखने को मिल सकता है। बाकी आप चाहो तो बेटा शिफ्ट वाइज यहां पे आप एक, एक देखो स्क्रीनशॉट ले सकते हो और आप अपना स्कोर यहां पे मिला सकते हो। और 90 percentile की अगर बात करी जाए तो जो मुझे लगता है अप्रोक्सीमेट, मैंने यहां पे 76 टू 79 लिख दिया है, पर रफ आइडिया बताऊं कम से कम 80 टू 82 मार्क्स यहां पे होना चाहिए। 80 टू 82 मार्क्स में बेटा आपका 99 percentile बनेगा। आगे की बेटा शिफ्ट्स की अगर हम लोग बात करें तो देखो आगे की शिफ्ट भैया 29 जनवरी शिफ्ट नंबर 1, शिफ्ट नंबर 1 का मतलब होता है भैया जो मॉर्निंग वाली शिफ्ट होती है, ऑब्वियसली इसका भी जो, इसका भी जो भैया ओवरऑल जो लेवल था वो बेटा मॉडरेट टू टफ था। और यहां पे बेटा ध्यान दीजिएगा, यहां पे सर 99.5 जो है सेम है, ये भैया अप्रोक्सीमेट 190 के अप्रॉक्स आपका 99.5 बनेगा। 99 जो आपका ड्रीम percentile है वो बेटा 176 के अप्रॉक्स बनेगा। और साथ में 90 percentile 86 से 83 से 86, मतलब अप्रोक्सीमेट बेटा 85 के अराउंड आप 90 percentile score कर लोगे अगर आप इस शिफ्ट में अपीयर करे थे। बिना आपका बेटा टाइम वेस्ट करे आगे और चीज बताते हैं। अगर भैया 29 जनवरी के बेटा अगर आप शिफ्ट 2 में थे तो देखो उसका डिफिकल्टी लेवल क्या था। मैंने कहा सर डिफिकल्टी लेवल था भैया देखिए इजी टू मॉडरेट।
अगेन भैया 99.5 की अगर बात करी जाए, अगर paper easy to moderate level का है, मतलब सर 200 नंबर तो 99.5 के लिए आपको लाने ही होंगे, जैसा कि 27 जनवरी के फर्स्ट शिफ्ट में हुआ था। और 99 percentile अगेन बेटा देखिए 185 के अप्रॉक्स, और 90 percentile भैया कम से कम 89 नंबर, मतलब 86 टू 89 लिखा है, मतलब 88 89 नंबर पे आपको 90 percentile देखने को अपने रिजल्ट में मिलेगा। अभी अगर हम लोग बात करते हैं इसका 30 जनवरी का जो शिफ्ट वन है, मॉर्निंग वाला शिफ्ट है, डिफिकल्टी लेवल बेटा इसका मॉडरेट था, तो भैया इसमें 99.5 जो है वो 195 के अप्रॉक्स आपको देखने को मिल सकता है। 99 percentile बेटा 184 तक अप्रॉक्स आपको देखने को मिल सकता है, और 90 percentile अगेन बेटा 86 मार्क्स के अप्रॉक्स आपको देखने को मिल सकता है। स्क्रीनशॉट बेटा लेते रहिएगा, इससे आपको एक बढ़िया आइडिया लग जाएगा। इसके आगे की भैया बात करें सर थर्टी जैन के शिफ्ट टू की, ये पेपर तो बहुत ही ज्यादा टफ था, ठीक है, मतलब JEE mains के लिहाज से थोड़ा सा टफ पेपर था। तो अगेन भैया यहां पे देखिए cut off नीचे जाने की पूरी संभावना है, 99.5 आपको देखने को मिलेगा 182 से 187 में, 99 आपको देखने को मिलेगा 169 के अप्रॉक्स स्कोर में, क्योंकि ये पेपर थोड़ा सा बेटा टफ था। उसके बाद भैया 90 आपको देखने को मिलेगा 80 मार्क्स के अप्रॉक्स। तो ये भैया आपका देखिए जो पेपर था थर्टी जैन का, जो डिफिकल्टी मैथ्स की बात करी जाए तो काफी ही लेंथी आई थी, फिजिक्स भी थोड़ी सी मॉडरेटली टफ हो गई थी, केमिस्ट्री अगेन इजी थी पर थोड़ी मॉडरेट की तरफ थी, इसलिए बेटा यहाँ पे cut off का ट्रेंड थोड़ा सा नीचे चला गया है, मार्क्स थोड़े से बेटा यहाँ पे देखिए कम हो गए हैं। अब अगर बेटा हम लोग और आगे बताएं sir thirty first Jan shift number one की बात करें तो sir this is this was one of the toughest paper, difficulty level भैया this was one of the toughest paper. बेटा ये देखो एक देखो टफेस्ट पेपर था। तो भैया अगर इसकी अगर बात करी जाए तो भैया देख रहे हैं तो इसमें 99.5 भैया 180 के करीब शिफ्ट हो जाता है, 99 percentile 162 163 के अप्रॉक्स बेटा शिफ्ट हो जाता है, और 90 percentile देखिए 74 मार्क्स की तरफ देखिए शिफ्ट हो जाता है। तो अगर आप इस वाले शिफ्ट में थे तो अगर उसके बाद भी अगर आपका स्कोर बेटा कम बना है तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। अगर स्कोर कम बना है तो आप ये मान के चलिए कि कम ही स्कोर पे एक अच्छा percentile बन ही रहा होगा। अब बेटा हम लोग बात करते हैं बेटा थर्टी फर्स्ट जैन के इवनिंग वाले शिफ्ट की, ये भी शिफ्ट टफ थी, तो अगेन ये पिछले वाले से थोड़ा सा ऊपर जाने वाला है स्कोर, जैसे 99.5 की बात करें 185 टू 199 रहने वाला है, 99 percentile एक सौ अड़सठ, 168 से 173 के बीच में रहने वाला है, और भैया 79 टू 80 अगर आप स्कोर कर लेते हो तो आप 90 percentile पे पहुंच जाओगे। इसके आगे की भैया बात करी जाए फर्स्ट फेब की, मॉडरेट बेटा डिफिकल्टी लेवल था, मॉडरेट था, then again इसका थोड़ा सा स्कोर ऊपर जाएगा, 197 मार्क्स तक 99.5 है, 99 percentile बेटा 178 से 183 है, सर 90 percentile सर 85 से लेके 88 के बीच में है। तो अगर इस शिफ्ट में थे तो तब भी आपको थोड़ी सी राहत है, लेकिन हाँ स्कोर आपको यहां पे भी ज्यादा बनाना होगा percentile अच्छा अचीव करने के लिए। अब आती भी है देखिए लास्ट वाले शिफ्ट की बात करते हैं <coughs> सर ये क्या है? मैंने कहा first Feb shift to difficulty level moderate to tough. Obviously बेटा यहां पे ध्यान दीजिए, इससे भाई साहब समझ रहे हैं, इससे देखिए टफ हुआ है, अगर इससे टफ हुआ है then again score थोड़ा बेटा नीचे की तरफ जाएगा। तो 99.5 185 से 190 है, 99 170 से 175 है, और 90 percentile बेटा 82 से 85 मार्क्स के अप्रॉक्स बेटा बन रहा है। तो ये थी बेटा सारे शिफ्ट की एनालिसिस। आप जाके हमारा टेलीग्राम चैनल बेटा ज्वाइन कर लीजिएगा, संकल्प भारत आईआईटी जेईई, वहां पे ये सारी की सारी एनालिसिस मैं डाल दूंगा, ठीक है। नहीं जितनी भी पीपीटी मेरे पीछे देख रहे हो बेटा डाल दूंगा, और वहां जाके बेटा आपको मतलब कि इसका पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। तो बच्चों देखो इसके आगे बस मैं आपका ज्यादा टाइम नहीं वेस्ट करूंगा, बस एक चीज मैं आपसे ये चाहूंगा कि अगर आप ड्रॉपर हो तो नीचे बेटा आप कमेंट करो कि अगर आप ड्रॉपर हो तो अब आपको किस टाइप की सीरीज चाहिए हम लोगों से, और अगर आप अभी ट्वेल्थ अपीयरिंग हो, आप ट्वेल्थ में जस्ट अभी गए हो तो आपको किस टाइप की सीरीज चाहिए। ऐसा हो सकता है कि आपका बहुत ज्यादा बैकलॉग हो, तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता दो कि सर हमें इस टाइप की सीरीज आपसे चाहिए, इलेवेंथ का बैकलॉग है तो इलेवेंथ टू ट्वेल्थ का अगर ब्रिज कोर्स चाहिए तो उसके लिए बेटा कमेंट कर दो। और अगर अभी आप क्लास टेंथ में हो, क्लास इलेवेंथ में जाने वाले हो, आईआईटी की तैयारी करने वाले हो, तो, तो फिर आपको किस टाइप की सीरीज चाहिए। तो बच्चों अगर आपका पहला सेशन देखिए खराब हुआ है, आपको टेंशन लेने की कोई, कोई बात नहीं है, ये सब लगा रहता है। बहुत सारे बच्चे सेकंड अटेम्प्ट में फोड़ते हैं, तो कोई बात नहीं बेटा, अभी भी आपके पास दो महीना पूरा है, एकदम जीरो से लग जाओ, हीरो बेटा तुम पक्का बन जाओगे, ठीक है। तो ज्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, ऑल the best, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, लेनी है, खुश रहना है। जय बाबा की, बाय बाय।